नमस्कार सभी को। एप्लीकेशन पे और यूट्यूब पर क्लासेस लेते समय आपके कुछ क्वेश्चन आते हैं, कुछ क्वेरी आती है, उनमें से कॉमन एक जो मैसेज मेरे पास में आ रहा है वो ये कि एडवांस मैथमेटिक्स, भले वो राजस्थान गवर्नमेंट के एग्ज़ाम से या सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्ज़ाम से संबंधित हो, उसमें आपको समस्या आती है टू डी थ्री डी के सूत्रों को याद रखने में। कुछ प्रॉपर्टी ऐसी जिनको हम सीधे सीधे वैल्यू बिना पुट के आप रिजल्ट निकाल सकते हैं। उसी के साथ में Geometry की बात करें तो बहुत सारी प्रमेय आपको याद नहीं रहती। त्रिकोणमिति की बात करें तो त्रिकोणमिति की जो सर्वसमिकाएँ हैं वो मुश्किल रहती है, कुछ डिग्री मान आपको याद नहीं रहते। इसी प्रकार से एल्जेब्रा की बात करें, बीजगणित में सर्वसमिकाएँ आपको याद नहीं रहती। यानी एडवांस पार्ट के अंदर बहुत सारा वो हिस्सा है जो हमें याद रखना होता है, और याद रखने के लिए एकमात्र तरीका है कि वो आपके सामने बार बार आपके सामने सुनाई देता रहे, आपको दिखाई देता रहे और आप उनको बार बार देखता रहे। इसी क्रम में मैंने एक प्रयास किया है कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आपके सिलेबस में मैथमेटिक्स है और आपके सिलेबस में मैथमेटिक्स का एडवांस पार्ट टॉपिक है, जिनमें से मैंने पहली क्लास गणित चालीसा के रूप में आज मैंने ज्यामिति की शुरुआत की है। यदि आपको इस प्रकार की क्लासेस की आवश्यकता लगी, आपको अच्छा लगता है कि इस प्रकार से क्रम हमें मिलता रहे ताकि हमारा समय के भी बचत हो और हमें ये बार बार रिवाइज करने में बड़ा आसान रहे। <clears throat> आप अगर आंख बंद करके सुनेंगे तब भी फायदा होगा, अगर आप देख के इसे कर रहे हैं तब भी फायदा होगा, क्योंकि मैंने चित्रों के माध्यम से इसके अंदर अपना काम करना शुरू किया है। बिना किसी देरी के मैं बहुत कम शब्दों का यूज करूंगा और ज्यामिति के रेखाओं और कोण से संबंधित और बहुभुज से संबंधित आपका पहला भाग कंप्लीट करेंगे। दूसरे भाग के अंदर त्रिभुज और वृत्त अपने पढ़ेंगे। तो कम समय लूंगा, आपका काम सिर्फ इतना है कि आपको बिल्कुल उसी प्रकार से दो के पहाड़े की तरह ये सब बातें याद रहना शुरू हो जाएगी, पर शर्त यह है कि आपको इनको बार बार सुनना है। एक समय शेड्यूल सेट कर लीजिए। सोते समय भी अगर आप आंख बंद करके इस वीडियो को देख सुन रहे होंगे तब भी बहुत हेल्प मिलेगा, क्योंकि इसी प्रकार से मैं इस पे काम कर रहा हूँ। तो बिना किसी देरी के करता हूँ मैं शुरुआत यहाँ से, और सबसे पहले अपने आते हैं, क्योंकि रेखाओं और कोण से शुरुआत करें तो उससे पहले बिंदु पढ़ना होता है। बिंदु एक ऐसी आकृति जिसका किसी प्रकार का कोई स्वरूप नहीं होता, जिसे आप शून्य इकाई त्रिज्या का एक वृत्त कह सकते हैं, लेकिन वृत्त जैसा इसमें कोई रूप नहीं दिखाई देता, क्योंकि जैसा नोक होगा वैसा बिंदु प्राप्त हो जाते हैं। तो आपको बहुत सीधा सा ध्यान रखना है कि बिंदु का कोई स्वरूप नहीं है, बिंदु की कोई इकाई नहीं है, इसलिए ना तो आप बिंदु का क्षेत्रफल प्राप्त कर सकते हैं, ना परिमाप प्राप्त कर सकते हैं, ना किसी प्रकार की और इकाई प्राप्त की जा सकती है। तो ये बिंदु, और बिंदु को आप जब भी किसी आकृति के अंदर दर्शाते हैं तो आप बड़े अल्फाबेट के रूप में दर्शाते हैं, भले वो ए बी सी डी क्यों ना हो और भले वो पी क्यू आर क्यों ना हो। बात हुई बिंदु को लेते हुए।
बिंदु से संबंधित बात करें तो अगर आपने एक पॉइंट बना रखा है, एक पॉइंट बिंदु, एक बिंदु बना होता है तो इस पे आप अनंत अनंत रेखाएं निकाल सकते हैं। तो एक बिंदु पर गुजरने वाली रेखाओं की संख्या तो आपको सीधा सीधा याद रखना है, अनंत रेखाएं होती हैं। लेकिन यदि दो बिंदु लेके चलते हैं आप तो दो बिंदुओं से केवल और केवल एक ही रेखा निकल सकती है, दूसरी कोई और रेखा प्राप्त नहीं हो सकती। तो आपको क्या कहना है, एक बिंदु से अनंत रेखाएं निकलती हैं, गुजर सकती है, क्रॉस कर सकती है, प्रतिच्छेद कर सकती है, लेकिन दो बिंदुओं से केवल और केवल एक ही उभयनिष्ठ रेखा प्राप्त की जा सकती है। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। बिंदु दो या तीन हो, अगर वो उन दोनों या तीनों बिंदुओं से एक रेखा निकलती है तो इस प्रकार के बिंदुओं को हम सरेखीय बिंदु कहते हैं। दो या दो से ज्यादा बिंदुओं से एक लाइन जब निकलती है तो उस प्रकार के बिंदुओं को सरेखीय बिंदु कहते हैं। और यदि कोई एक भी बिंदु उस लाइन पे ना हो तो उन्हें असरेखीय बिंदु कहा जाता है। इसी क्रम में अगर आपके दो रेखाएं हैं और दोनों रेखाएं एक दूसरे को एक पॉइंट पे काटती है तो इस प्रकार के रेखाओं को आप प्रतिच्छेदी रेखाएं कहते हैं और उन बिंदुओं को, उस बिंदु को कहते हैं प्रतिच्छेदी बिंदु। यदि केवल दो रेखाएं हैं तो उन दोनों रेखाओं को प्रतिच्छेदी बिंदु कहा, प्रतिच्छेदी रेखाएं कहा जाता है और उस क्रॉस वाले बिंदु को प्रतिच्छेद बिंदु कहते हैं। लेकिन यदि आपके रेखाओं की संख्या दो या दो से ज्यादा हो तो इस प्रकार के रेखाओं को प्रतिच्छेदी नहीं, आप इन्हें संगामी रेखाएं कहेंगे, संगामी रेखाएं कहेंगे। और इस प्रकार के बिंदु को भी आप संगामी बिंदु कहते हैं। तो दोनों में फर्क है, आप ध्यान रखेंगे। अगर दो रेखाएं हैं तो प्रतिच्छेदी बिंदु है और दो से ज्यादा है तो संगामी बिंदु है। दो रेखाएं हैं तो प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं और दो से ज्यादा है तो संगामी रेखाएं होती है अपने पास में। चलिए इसी क्रम पे आगे बढ़ते हैं। अगर एक ऐसी लाइन जो दोनों तरफ से रुक जाती है, जिसके लंबाई निश्चित है, जिसको आप लेफ्ट या राइट नहीं बढ़ा सकते, उसको आप कहते हैं रेखाखंड। लेकिन अगर एक ऐसी लाइन जो कि केवल एक ही दिशा में आगे और गति कर सकती है, बढ़ सकती है, लेकिन एक साइड में आप उसे रोक देते हैं, <clears throat> लेफ्ट में रोकते हैं तो राइट में बढ़ती है <clears throat> और राइट में रोकते हैं तो लेफ्ट में बढ़ती है, लेकिन उसकी लंबाई निश्चित नहीं होती, वो अनंत तक जा सकती है किसी एक दिशा में। उस प्रकार के लाइन को आप क्या कहते हैं, किरण कहते हैं, रे कहते हैं। लेकिन अगर दोनों तरफ वो लाइन चलती है, दोनों तरफ अनंत दूरी तय कर सकती है, तो उस प्रकार की रेखा को क्या कहते हैं आप, लाइन को रेखा ही कहा जाता है। रेखा दोनों तरफ गति करती है, माप अनंत तक जा सकती है।
रे जो होती है, किरण जो होती है, वो एक तरफ गति करती है, उसकी माप भी अनंत तक जा सकती है, लेकिन रेखाखंड किसी भी तरफ गति नहीं कर सकती, उसकी माप एक निश्चित होती है। और रेखाएं दो प्रकार की होती है, ये तीनों रेखाएं थी स्ट्रेट लाइन, और अगर इस प्रकार की लाइन आ जाती है जो स्प्रिंग की तरह आती है, इसको वक्र रेखा या कर्व रेखा कहा जाता है। रेखाएं दो प्रकार की, वक्र या सरल रेखाएं, और सरल रेखाओं में हम बात करते हैं कि रेखा दोनों तरफ, किरण एक तरफ और रेखाखंड स्थिर होता है, रुका हुआ होता है, जिसके लंबाई निश्चित होती है। चलिए इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। अपने पास में कोण की बात करते हैं, रेखाओं पे बात होने के बाद कोण पे आते हैं। एक प्रारंभिक भुजा और एक अंतिम भुजा अगर किसी एक बिंदु के साथ जुड़ते हुए उनके बीच में अगर एक दूरी बनाई जाती है तो उस दूरी को हम भुजा कोण कहते हैं, और उस कोण को हम किससे दर्शाते हैं, थीटा से दर्शाते हैं। जिस पॉइंट पे मिलते हैं उस पॉइंट को आप शीर्ष कहते हैं, और जिन दो अंतिम और प्रारंभिक लाइन को हम क्या कहते हैं, भुजाएं के नाम से जानते हैं। तो ये प्रारंभिक भुजा, ये अंतिम भुजा, और जिस पॉइंट पे वो मिलती है उसको शीर्ष कहते हैं, और शीर्ष के बीच जो बीच में जो गैप आता है उसको हम क्या कहते हैं, कोण, और कोण को किससे दर्शाते हैं, हम थीटा से दर्शाते हैं। लेकिन थीटा तो दो प्रकार के होते हैं, थीटा या तो धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा, किस पे डिपेंड करता है। अगर अंतिम भुजा, अंतिम भुजा घड़ी के विपरीत दिशा में, अंतिम भुजा घड़ी के विपरीत दिशा में वामावर्त दिशा में अगर रोटेट करती रहती है, इस प्रकार से आगे चलती रहती है, तो वो जो कोण बनता है वो आपका पॉजिटिव होता है, धनात्मक होता है। लेकिन यदि आपकी अंतिम भुजा घड़ी की दिशा में रोटेट करती है, क्लॉकवाइज चलती रहती है, जिसको दक्षिणावर्त कहा जाता है, तो इस प्रकार से आपका जो कोण प्राप्त होगा वो कोण प्राप्त होगा नेगेटिव यानी ऋणात्मक। तो धनात्मक होता है एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज क्या होता है, ऋणात्मक होता है। एक चक्कर में 360 डिग्री का कोण बनेगा, लेकिन ये अगर लगातार रोटेट होते रहे अंतिम भुजा तो वो अनंत तक जाता है, इन्फिनिटी तक कोण को लेके जाता है। लेकिन कोण भले ही पॉजिटिव हो और भले हो नेगेटिव, हमें मापना पड़ता है। तो मापने के सामान्य तीन इकाइयां होती है, लेकिन उसमें हम प्रचलित इकाइयां दो होती है। दो में एक होती है षष्टिक या ब्रिटिश पद्धति और दूसरा होता है वर्तीय पद्धति। जो आपकी ब्रिटिश पद्धति होती है उसकी इकाई होती है डिग्री मान होता है, उसकी इकाई डिग्री मान होता है। लेकिन जो वर्तीय पद्धति होती है उसका इकाई मान होता है, मापने का मान होता है रेडियन होता है। तो ब्रिटिश पद्धति की इकाई डिग्री होता है और वर्तीय पद्धति में इकाई रेडियन होता है। जैसे आपने एक समकोण कोण लिया तो ब्रिटिश पद्धति में तो आप इसे कहेंगे 90 डिग्री और वर्तीय पद्धति में आप इसे कहेंगे पाई बाई टू रेडियन।
तो क्या पूछा जाता है, यहाँ सामान्य डिग्री मान को रेडियन में ले जाना होता है या रेडियन को डिग्री में ले जाना होता है। तो उस केस में आप ध्यान रखेंगे, अगर डिग्री को आप रेडियन में लेके जाएंगे, डिग्री को अगर आप रेडियन में लेके जाना चाहते हैं तो दिए गए डिग्री मान को, दिए गए डिग्री मान को पाई बटे 180 से गुणा कर देना है। दिए गए डिग्री मान को अगर रेडियन में लेके जाना है तो पाई बटे 180 से गुणा कर देना है। और अगर आपका रेडियन मान जो है उसको डिग्री में लेके जाना है, उसको डिग्री में लेके जाना है तो पाई की वैल्यू रख देना है। कितनी रख देना है, पाई का मान 180 डिग्री रखोगे तो आपका <clears throat> वो जो रेडियन मान है वो किस में चला जाएगा, डिग्री में चला जाएगा। तो केवल दो ही प्रचलित पद्धतियां हैं, ब्रिटिश पद्धति और वर्तीय पद्धति, जिसमें सामान्य प्रश्न बनता है डिग्री को रेडियन में बदलना और रेडियन को डिग्री में बदलना होता है। चलिए इसे क्रम पे आगे चलते हैं। तो जो कोण होते हैं वो कोण को मापने के बाद में हमें उनके नाम रखने शुरू कर दिए, और नाम रखने में हमने कहा कि जो कोण 90 डिग्री से छोटा हो उसको हम न्यून कोण कहते हैं। जो कोण 90 डिग्री से छोटा हो उसको हम न्यून कोण कहते हैं। उसकी रेंज होती है 0 टू 90 तक अपने पास में। लेकिन जो कोण 90 डिग्री का होता है उसको हम क्या कहते हैं, समकोण कोण कहते हैं। जो आपका 90 डिग्री से छोटा न्यून कोण और 90 डिग्री के कोण को हम क्या कहते हैं, समकोण कहते हैं। लेकिन रेंज 90 से 180 हो तो हम उस कोण को क्या कहते हैं, अधिक कोण कहते, अधिक कोण कहते हैं। 90 से लेके 180 के बीच का जो कोण आता है उसको 90 और 180 के बीच में जिस कोण को हम क्या कहते हैं, अधिक कोण। और 180 डिग्री वाले कोण को हम कहते हैं सरल कोण, सरल कोण या ऋजु कोण कहा जाता है। 180 डिग्री वाले कोण को सरल कोण या ऋजु कोण कहा जाता है। उसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। अगर 180 डिग्री से 360 डिग्री तक, अगर 180 डिग्री से बड़ा और 360 डिग्री से छोटा हो तो इस प्रकार के जो कोण को कहते हैं वो वृहत कोण कहा जाता है, जिसे प्रतिवर्ती कोण भी बोला जाता है, वृहत कोण या प्रतिवर्ती कोण कहा जाता है। लेकिन जो कोण 360 डिग्री का होता है, जो कोण 360 डिग्री का होता है उसे हम पूर्ण कोण बोलते हैं, उसे हम पूर्ण कोण बोलते हैं। तो जब कोणों को मापते हैं तो उनके माप के अकॉर्डिंग उनके अलग-अलग नाम रखने शुरू कर दिए हैं आपने। इसी प्रकार से जब आप दो कोण लेके चलते हैं तो उनके भी कुछ नाम रखने शुरू किए गए। एक दो ऐसे कोण जिसमें एक भुजा कॉमन हो और एक ही शीर्ष पे आके मिले, तो ऐसे दो कोणों को हम आसन कोण कहते हैं। क्या बताया आपने कि एक भुजा, एक भुजा कॉमन होती है, उभयनिष्ठ होती है, और वो दोनों कोण किसी एक शीर्ष पे आके मिलते हैं, तो इस प्रकार के बने जो दो कोण होते हैं उन दोनों कोणों को हम क्या कहते हैं, आसन कोण बोलते हैं। लेकिन यदि उन आसन कोणों का जोड़ 90 डिग्री हो, यदि उन आसन कोणों का जोड़ 90 डिग्री हो तो उन्हें हम पूरक या कोटि पूरक कोण बोलते हैं।
ऐसे आसन कोण जिनका जोड़ 90 डिग्री बन जाए तो उन कोणों को हम पूरक कोण या कोटि पूरक कोण कहते हैं। लेकिन यदि उन आसन कोणों का जोड़, यदि उन आसन कोणों का जोड़ 180 डिग्री बन जाता है तो उन्हें हम संपूरक या रैखिक युग्म कोण कहते हैं। ऐसे दो आसन कोण जिनका जोड़ 180 डिग्री बन जाता है उन्हें हम रैखिक युग्म या संपूरक कोण कहते हैं अपने पास में। इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं और जब दो समांतर रेखाओं को दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा काटती है तो कुल मिलाकर आपको आठ कोण प्राप्त होते हैं। जितनी समांतर रेखाएं होती है उसको चार से गुणा कर दो तो उतने कोण प्राप्त होते हैं। आपसे ये पूछा जा सकता है कि तीन समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो कुल कितने कोण प्राप्त होते हैं। तो क्योंकि आपने कहा जितनी रेखाएं उसको चार के पाड़े से गुणा कर देना है। तीन रेखाएं हैं तो बारह कोण बनेंगे, चार रेखाएं हैं तो सोलह कोण बनेंगे, दो रेखाएं हैं तो आठ कोण बनेंगे। लेकिन कोणों के मान पूछ ले कितने प्रकार के कोण मान प्राप्त होते हैं तो रेखाएं भले ही दो हो और भले ही आठ हो, दो ही प्रकार के कोण मान प्राप्त होते हैं। तो ध्यान से सुनेंगे कितने प्रकार के कोण मान प्राप्त होते हैं तो केवल दो कोण प्राप्त होते हैं, और कुल कितने कोण प्राप्त होते हैं तो चार से गुणा कर दीजिएगा उतने कोण प्राप्त होते हैं। तब जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटते हैं तो इस प्रकार के इन आठ कोणों के बीच में संबंध बनता है और उस संबंध को हम अलग अलग नाम से जानते हैं। तो उस नाम के साथ में हम बात करते हैं। सबसे पहले शीर्षाभिमुख कोण, ऐसे दो कोण जो एक दूसरे की ओर पीठ लगा के खड़े रहते हैं वो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं, और शीर्षाभिमुख कोणों का मान एक दूसरे के बराबर होता है। कोण एक का शीर्षाभिमुख तीन तो कोण दो का शीर्षाभिमुख चार, इसी प्रकार से कोण पांच का शीर्षाभिमुख कोण सात और कोण छह का शीर्षाभिमुख कोण आठ। यानी शीर्षाभिमुख ऐसे कोण जो एक दूसरे की ओर पीठ लगा के खड़े रहते हैं और शीर्षाभिमुख कोणों का मान एक दूसरे के बराबर होता है। इसी प्रकार से संगत कोण, संगत कोण एक ही डायरेक्शन में, एक ही दिशा में जाने वाले जो दो कोण होते हैं उनको संगत कोण कहा जाता है, और संगत कोणों का मान भी एक दूसरे के बराबर होता है। तो कोण एक की दिशा में जाने वाला कोण है कोण पांच, इसी प्रकार से कोण दो की दिशा में जाने वाला कोण छह, इसी प्रकार से कोण तीन की दिशा में जाने वाला कोण सात, इसी प्रकार से कोण चार की दिशा में जाने वाला कोण आठ, और ये चारों ही जोड़े क्या है, संगत कोण है, और संगत कोणों का मान भी एक दूसरे के बराबर होता है। चलिए इसी क्रम में आगे बात करते हैं। एकांतर कोण, जेड जैसे बनाने वाले दो को जो कोण होते हैं, जेड बनाने वाले दो कोणों को एकांतर कोण कहते हैं। पर एकांतर कोण दो प्रकार के होते हैं, अंतः एकांतर और बाह्य एकांतर। एकांतर कोण भी शीर्षाभिमुख और संगत कोणों की तरह मान अपने बराबर रखता है। तो जेड के अंदर आने वाले कोणों को आप अंतः कोण कहते हैं। तो कोण चार का अंतः इक्वल मान कौन सा है, कोण छह है। इसी प्रकार से दूसरा जेड बनाओगे तो आपके पास में कोण तीन का बराबर का जो कोण है एकांतर कोण में वो कौन सा है? पांच। ये वे दो अंतः एकांतर कोण, और उस जेड के ऊपर चले जाए उनको बाह्य एकांतर कोण कहते हैं। जैसे यहां से एक का एकांतर कोण है सात, एक का है सात और कोण दो का है वो कोण है आठ है। कौन से? बाह्य एकांतर कोण। लेकिन एकांतर कोण भले ही अंतः हो भले ही बाह्य हो, उनका जो जोड़ होता है, उनका जो मान होता है वो हमेशा एक दूसरे के बराबर रहता है। तो दो का बाह्य एकांतर कोण हो गया आठ और एक का कोण हो गया सात अपने पास में। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं और आप बताते हैं अंतः कोण। अंतः कोण क्या होता है? दो समांतर रेखाओं के जो बीच, समांतर रेखाओं के बीच में तिर्यक रेखा के एक ओर बनने वाले कोणों को हम अंतः कोण कहते हैं। दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा के एक ओर बनने वाले कोण को हम अंतः कोण कहते हैं। और अंतः कोणों बराबर नहीं होते, अंतः कोणों का मान 180 होता है। तो कोण चार और कोण पांच का जो जोड़ होगा वो कितना होगा? 180 होगा। उसी प्रकार से कोण तीन और कोण छह का जो जोड़ होगा वो भी कितना होगा? 180 होगा। ये वो कोण है जो कि अंतः बने हैं, अंदर की ओर बने हैं। लेकिन जो बाहर की ओर बनते हैं उनको हम बाह्य कोण कहते हैं। दो समांतर रेखाओं के ऊपर नीचे लेकिन तिर्यक रेखा के एक ओर। तो तिर्यक रेखा के एक ओर की बात करें तो एक और आठ, ये क्या है? बाह्य कोण है। और बाह्य कोण का जो मान होता है वो बराबर नहीं होता, सॉरी, उनका क्या होता है? जोड़ है 180 डिग्री होता है। उनका जोड़ क्या होता है? 180 डिग्री होता है। इसी प्रकार से कोण दो प्लस है कोण सात, इनका जोड़ भी कितना होगा? 180। तो अंतः कोणों का जोड़ जो होता है, सॉरी, जो अंतः कोण और बहिष्ठ कोणों का जो जोड़ होता है वो सदैव कितना होता है? 180 डिग्री होता है। और इसी के साथ जो आपने दो प्रकार के जोड़े बताए। चलिए और आगे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट अपने पास बहुभुज। रेखा और कोण पर इतनी सी बेसिक बातें जिनको आपको बार बार सुनना है, बार बार देखना है ताकि आपको याद रहे। ये याद रहा तो एक सामान्य सा प्रश्न बन के आए जिसको हम निकाल सकते हैं। बहुभुज पे अपने बात करते हैं। तीन या तीन भुजाओं से अधिक घिरी बंद आकृति को हम बहुभुज कहते हैं। बहुभुज दो प्रकार के होते हैं, एक उत्तल बहुभुज होता है और एक अवतल बहुभुज होता है। उत्तल बहुभुज का मतलब एक ऐसा बहुभुज जिसके प्रत्येक अंतः कोण का मान, प्रत्येक अंतः कोण का मान 180 डिग्री से कम हो तो अपना उत्तल बहुभुज कहलाता है। लेकिन यदि किसी एक कोण का मान भी 180 डिग्री से बड़ा हो, एक कोण का मान भी 180 डिग्री से बड़ा हो तो उस प्रकार का बना डायग्राम अवतल बहुभुज कहलाता है। अगर आपका डायग्राम टूटता हुआ दिखाई देता है तो वो अवतल बहुभुज होता है और सही तरीके से बंद आकृति आपको दिखाई दे तो वो उत्तल बहुभुज होता है।
और क्षेत्रमिति और ज्यामिति के अंदर हम उत्तल अवतल बहुभुजों का अध्ययन नहीं करते, हम पढ़ते हैं उत्तल बहुभुज, और उत्तल बहुभुज के अंदर भुजाओं के अनुसार उसे विभाजित किया जाता है। भुजाओं के अनुसार विभाजित करते समय हम ये कहते हैं जिसमें तीन भुजाएं हो उसे हम त्रिभुज नाम जानते हैं, चार भुजाएं तो चतुर्भुज, पांच भुजाएं तो पंचभुज, छह भुजाएं तो षष्ठ, सात तो सप्तभुजा, और आठ है तो अष्टभुज, और नौ है तो नौ भुज, और दस है तो दस भुज, और बारह है तो बारह भुज वाला बहुभुज कहते हैं। और बहुभुज समबहुभुज का मतलब होता है कि ऐसा बहुभुज जिसकी सभी भुजाओं की लंबाई समान होती है। अगर भुजाओं की लंबाई समान होगी तो प्रत्येक के कोणों के मान भी क्या होंगे, बराबर होंगे। और अपने समबहुभुज जितने भी पढ़ते हैं उनको हम फॉर्मूलों के माध्यम से निकालेंगे। इनमें कुल मिलाकर पांच तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं और पांच तरह के फॉर्मूले आपको याद रखने होते हैं। तो उसी क्रम में हम चलते हैं, लेकिन हमें जानकारी होना चाहिए कि बहुभुज आप भले तीन भुजाओं वाला बनाएं, भले चार भुजाओं वाला बनाएं, प्रत्येक शीर्ष पे दो कोण बनते हैं, एक उसके अंदर बनता है और एक उसके बाहर बनता है। तो किसी शीर्ष के अंदर बनने वाले कोण को आप अंतः कोण कहते हैं और बाहर बनने वाले कोण को आप बाह्य कोण कहते हैं। कितनी भी भुजाओं वाला बहुभुज बनाया जाए, प्रत्येक शीर्ष पे दो कोण बनते हैं, एक अंतः कोण और एक बाह्य कोण। और अंतः और बाह्य कोणों दोनों का जोड़ जो होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री होता है, क्योंकि वो एक रेखिक युग्म होता है, एक संपूरक कोण बनते हैं अपने पास में। तो इनमें जो पूछे जाते हैं पांच फॉर्मूले, उन पे हम बात करते हैं। सबसे पहले बहुभुज के अंतः कोणों का योग आपसे पूछा जा सकता है, तो फॉर्मूला होता है two n minus four into समकोण, two n minus two n समकोण, तो two n minus four into समकोण। यहाँ n क्या है, n है भुजाओं की संख्या, n क्या है, n है भुजाओं की संख्या। लेकिन प्रतियोगी परीक्षाओं में आप अपना काम आसान बनाने के लिए इस फॉर्मूले को कुछ ऐसा करते हो, दो कॉमा लेने के बाद में n minus दो इंटू एक सौ अस्सी। तो मैंने हमेशा आपको बताया है कि जब भी आपको भुजाएं ज्ञात हो, अंदर के कोणों का जोड़ बताना हो तो भुजाओं में से दो घटा के अठारह का पहाड़ा पढ़ देना चाहिए। जितनी भुजाएं देता है उसमें से दो कम कर दो और अठारह का पहाड़ा पढ़ दो, तो उसके आगे जीरो लगा दो तो अंतः कोणों का जोड़ प्राप्त होता है। लेकिन एक कोण अंदर का कितना है ये बताने के लिए n minus two, n minus two into एक सौ अस्सी बटे में n, n minus two into एक सौ अस्सी बटे में n करते हैं तो एक कोण अपने को प्राप्त होता है। इसी प्रकार से बाह्य कोणों का जोड़ भी पूछा जाता है और आपको याद रखना है कि भुजाएं कितनी भी हो लेकिन बाह्य कोणों का जोड़ सदैव और सदैव एक समान बना रहता है, जिसको हम कितना कहते हैं, 360 डिग्री कहते हैं। सभी बाह्य कोणों का जोड़ हमेशा कितना होता है, 360 डिग्री होता है। और उसी क्रम में हम बात करते हैं एक बाहर का कोण अगर बताना पड़े एक बाहर का कोण यदि आपको बताना पड़े तो 360 में भाग देना है किसका, एन का। एन यहाँ पर क्या है, भुजाओं की संख्या। बाहर का जोड़ 360, बाहर का एक कोण तो 360 बटे में एन होता है। और इसी क्रम में अपना अंतिम फॉर्मूला आता है विकर्णों की संख्या। बहुभुज में विकर्णों की संख्या प्राप्त करने का फॉर्मूला है n n minus three by two. यहाँ पर एन फिर से क्या है कि भुजाओं की संख्या है। अगर आपको भुजाएं ज्ञात हैं और आपसे पूछ लिया जाता है कि विकर्ण कितने हैं तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला यूज करना है n n minus three by two. ये था अपने पास में रेखाएं और कोण और कोण के साथ बहुभुज हमने पढ़ा है। कल इसी क्रम में मैं एक और आपको क्लास और लगातार एक और क्लास आपको त्रिभुज और वृत्त की प्रमेय पे संबंधित वो सारी प्रमेय जो आपको हर समय याद रहनी चाहिए। जितनी ज्यादा ये याददाश्त में रहेगी उतना अच्छा आपका कॉन्फिडेंस आएगा और आपका प्रश्न सही करने के चांसेस ज्यादा होंगे। तो भूलने का तो मतलब ही नहीं है कि आप मेरे साथ जुड़े हैं तो कुछ भूलेंगे। तो ये हमारी पहली गणित चालीसा और इसका दूसरा भाग लेके मैं जल्दी आपके सामने, लेकिन ये इस पे डिपेंड करेगा कि आप कमेंट के माध्यम से मुझे बताएं कि क्या इस प्रकार के सारे चैप्टर के जो वो प्रमेय, वो सर्वसमिकाएं, वो थ्योरी पोर्शन, वो फॉर्मूला जो हमें याद रखना है, क्या उन पे हमें क्लास बनानी है कि नहीं। तो इसी के साथ मैं अंतिम पॉइंट पे आते हुए मैं बोलना चाहूंगा कि सेकंड भाग जो मैं बनाऊंगा इसका वर्त और त्रिभुज की ज्यामिति पे, और उसके साथ साथ ये बोलने जा रहा हूं कि कल अपना फर्स्ट वॉल्यूम आपके सामने उपलब्ध हो जाएगा, मार्केट में उपस्थित मिल जाएगा, और वो आपको किस प्रकार से और कैसे लेना है, क्या करना है, इसकी विशेष क्या बात है, उसको लेते हुए मैं कल एक छोटा सा वीडियो आपको उपलब्ध करवाता हूं। उम्मीद है कि मैंने ये छोटा सा जो प्रयास किया है आपको पसंद आया होगा, और इसी प्रयास को और आगे बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना ये मुझे कमेंट के माध्यम से बताएंगे। गुड नाइट, धन्यवाद।